ले रहे हैं देखे मैं तो पहले से कहता आ रहा हूं और हमारी पार्टी ये बात बार बार कहती है कि भारती जनता पार्टी लुच्छो लफंगों और गुंडों की पार्टी है तो गुंडागर्दी कर रहे हैं लोग सदन के अंदर जिस प्रकार की भासा का प्रियोग रमेज बिदूरी के द्वारा किया गया ये तो एक माफिया गुंडे एक की भासा है आप एक सम्मानित सांसत को जो लोक सभा में चुन कर आया है लाखो जनता ने उसको चुन के भेजा है आपने उस सांसत को वहां आतंकवादी कह दिया गाली दे दी ऐसी ऐसे शब्द का इस्तेमाल कर दिया जो मैं आपको बोल नहीं सकता और प्रधान मंत्री के बारे में भी आप अत्ती जनक शब्दों का इस्तिमाल किया प्रधान मंत्री के बारे में कहा कि उनके उनकी मृत्यू की कामना करते हुए ऐसे शब्द का प्रयोग किया जो मैं बोल नहीं सकता आपके कैमरे पर कि फला किसी ने ऐसा कहा किसी ने ऐसा क किस ने कहा किस ने कहा प्रदान मंत्री के बारे में वो सब बाते हैं तो इसलिए दानिश अली का जो जिस प्रकार से अपमान सदन के अंदर किया गया है वो इस देश के जो तमाम बिपक्ष के सांसद हैं जो सरकार के खिलाफ आवाज उठाते रहते हैं उन सब का अपमान है मै ने लंबित करके बाहर कर दिया, इसके खिलाब कारवाई क्यों नहीं हो रही है? इसके खिलाब अब तक क्या कारवाई हुई? कोई कारवाई देखा आपने? तो ये एक अजीब बात है कि पूरे बिपक्ष को तो तुरंत सस्पेंड करो, बर्खास्त करो, बाहर करो, और जहां बी जे पी का सांसाद है, वो किसी को गाली दे, सदन में कल को माबहन की गालیاں सुरूँ हो जाएंगी? अगर इस प्रकार की परंपरा सुरू हो गई है, तो कल तो सदन में माबहन की गालیاں सुरू हो जाएंगी? दानी सडी को जिस तरीके से, उग्रवादी, मुला, आतंक व आता है यही संसकार दिया है भी जैपी ने गुंडा गर्दी करोगे इस देश के अंदर हम लोग संसद में जाना छोड़ दे तो यह बहुत ज्यादा आपति जनक है अगर ओम बिल्ला जी में जरासी भी नहीं तिकता है तो इस संसद के खिलाफ करवाई होनी चाहिए